इत्तिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा असलाम अलेकुम रहमतुल्लाइ बरकातु इत्तिहाद न्यूज में आप सभी का आखार मगदम हैं क्या मोधी शाह को भारत की बदनामी का एसास नहीं यही आज का सवाल है जिसकदर देश के अंदर तशद्दुद देखा जा रहा है इसे लेकर विदेशों में क्या कहा जा र जब से मोधी सरकार इक्तदार पजीर हुई है तब किसी ना किसी तरीके से विदेश में बदनामी जा रही है कई किससे रोज मंजरे आम पर आ रहे हैं मेरिको कंपनी जिसके मशूर प्रोड़क्ट पैराशूट सफोला मेरिको हैर एंड के मालिक किशोर मारवानी ने अपने पेश करते हुए कहा कि जिसकदर हिंदूत वाद ने अकलितों के बारे में जो प्रपोगंडा किया है उससे मैं शर्मींदा हूं किशोर मारवानी वह शक्त है जिसका नाम दुनिया के अमीरों में शुमार किया जाता है पर कहते हैं भारत में जिस तरह बैरूनी मुमालिक का जिक्र अच्छे और बुरे तोर पर किया जाता है उसी तरह से भारत की सियासी समाजी हालात का भी तसकरा किया जाता है और मुझूद हालात में मुल्क की बदनामी इंतहा पर पहुंच चुकी है मोधी दुनिया भर में गश्ट करके सब कुछ ठीक है तो कहते हैं और नारी भी लगाते हैं पर जिन भारतियों को बैरुनी मुमालिक में मुल्क को लेकर सुनने में आ रहा है शर्मिंदगी महसूस कर रहे है आपको याद होगा कि जुमेटो और मुख्तलिफ कंपनियों के डिलियूरी बोईस को लेकर यहां तक के एटेल उड़ाफोन में मुलाजमत करने वाले मुसल्मानों के साथ कुछ फिरका पर जहिनेत को लोगों ने जो बरताव किया इस से भी भारत को लेकर अख़बार और म होटल मेनेजर से पूछा आप ऐसा क्यों कह रहे इस पर होटल मेनेजर ने कहा कि हम आए दिन अख़बार में न्यूज में पढ़ते रहते हैं कि भारत की हिंदो अवाम मुसल्मानों को अपने साथ रखना नहीं चाहती इन्हें मारा भी जा रहा है इसके लिए पूछा देश से भारत आने के लिए कोई तयार नहीं विदेशी निवेश तक करने के लिए दिल्चस्पी नहीं दिखा रहा आंधवक्त किसी न किसी बात को लेकर हंगामा खड़ा करने की फिराक में रहता है पर फिर जलील हो जाते हैं जैन्यू के एतजाज में जब दीपी का पद कौन चली गई और कनया के पीचे खड़ी हुई तो भक्तों की जलन में इजाफा हुआ और कुछ बीजेपीर के लिडरों ने देश द्रोही कहना भी शुरू किया लेकिन अचानक इसका हैसास हुआ कि हर जगह पर देश द्रोही ठहरा कर खुद के फजियत हो रही है तो प्र के हालात को दुनिया के सामने रखने के लिए बुलाया गया पर इन्होंने मना किया और कहा कि जो मोदी हकुमत कहती इस तरह यूरूपएन यूनियन काम नहीं करेगा बलके आजाद तप्शीश करेगा क्योंके मोदी सरकार के अफसर कश्मीर के हालात का जाइजा लेने आए वप्त के साथ आगे पीछे घुम रहे थे लिहाज आबारस सरकार की दावत पर हम नहीं आएंगा बलके हमारा वप्त अलग से जांच करेगा इसा उन्होंने का इनके मुताबिक हुआ साबिक वजिरहाला फारुक अब्दुला उमर अब्दुला और महबुबाम मुफ्ती से भी मिलना चाहते हैं जो कि पांच अगस से ही हिरासत में हैं या नजर बंद है इसी तरह भारत में अनर्चे और सिये को लेकर तशदुद का माहूल देखते हुए सैलानियों का यानि टूरिष्ट लोगों का भारत आना भी बंदुआ है सिर्फ आसाम में ही तकरीबान हजार अगस ब्रार करोड का घाटा होने की बात कही जाए है अगर ताज महल और देहली के तारीखी मकामात को देखने के लिए हजारों सैलानियों की तशद्दुद के मद्दे नजर आना पसंद नहीं किया जा रहा है भारत हैसा मुलक बनता जा रहा है जहा खून खराबा होता है और तशद्दू की फैरिस में आगे बढ़ना देश के हर शेहरी के लिए चर्मिंदगी का मकाम का जा सकता है विदेशों में रहने वाले भारतियों को शर्मिंदगी का एसास शिदत से महसूस हो रहा है पर देश के मोधिशा को हो नहीं रहा यह देश की बदक बदनामी इंतहा पर है भले या अंदवक्ति से माने या ना माने इत्यार देखने के लिए शुक्रिया अलाह अफीज़ आज़ा है